Hi everyone, स्वागत है आप सभी का Teaching Goals Case Learning Platform पर I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे एक update है यहाँ पर TGT के जितने भी candidate जिनोंने form भरा था 7471 पदों के लिए जिनोंने भी यहाँ पर apply किया था और जो भी wait कर रहे थे कि भी आपका result आने वाला है उनके लिए थोड़ा सा एक bad news है यह थोड़ी से तो क्या काफी bad news है हम सभी यह सोच रहे थे कि जो result है वो September में आएगा बट अभी आपके मामले की यानि कि जो आपका चला हुआ था ना cases चला हुए थे उनकी जो अगली सुनवाई है वो 19 October को तै करी गई है तो मतलब 19 October से पहले तो आपका result नहीं आएगा तो यह जो अदालत और जो आयों के बीच में जो चल रहा है चीज़ है इसके बीच में पिसने का काम वो सभी candidate कर रहे हैं जिन्होंने अच्छा प्रदर् यह करवाया जा रहा है यह natural नहीं है यह artificial है इसको करवाया जा रहा है अब आयों की मर्दी है वो जब चाहे जैसे चाहे वो चीज़े करे तो इसमें जो अपडेट है वो यह है कि मैंने आपके साथ पहले भी discuss किया था कि इसके उपर case हो चुका है और यह case किया है उन candidate ने ज छूड दी जाए बट यहां पर जो आयोग है HSSC ने सीधे ही eligibility के अंदर ही अच्छे से mention कर रखा है कि सिरफ उन लोगों को ही यह benefit मिलीगा जो हर्याना के सरकारी स्कूलों में अपना experience लेके बैठ है तो ना तो आपका private का मान्य किया जाएगा ना ही आपका central का ही नहीं किया उसके अंदर क्या हुआ है वो आपको अभी मैं बता रही हूँ देखो इसके अंदर यहां पर इन्होंने बताया कि जो तारीके वो कब कब आई थी 30 जुलाई को आई थी 10 अगस्त को 22 अगस्त को 12 सितंबर को जो कि आपकी कल थी और अब आपके जो date है वो खिसक करके 19 आयोग ने इस चीज का जवाब दिया भी कल बट यहां पर आपको समझना होगा कि जवाब जो दाखिल करने के दो तरीके होते हैं एक तो आप रजिस्ट्री में दाखिल करवाएं और एक आप सीधे भी जज के सामने खड़े हो कि बता सकते हो आप सीधे जवाब भी दे सकत सक्टूबर तक तो आपका रेजल्ट आना का कोई चांस है नहीं उसके बाद भी देखी जाएगी क्या होगा उनली सक्टूबर को तो टीचर्स की तो बहुत सारी कमी स्कूल में आई हुई हैं इसमें तो कोई भी दोर आई नहीं और अच्छा होगा अगर जल्दी से जल्द किया है इस मामले में तो आयोग ने अभी भी अपना कोई भी स्टैंड चेंज नहीं किया है आयोग अभी भी यहीं कह रहा है कि हम सिर्फ और सिर्फ हर्याना के गौवर्मेंट स्कूल का ही जो एक्सपीरियंस है उसको मानने करेंगे इसके लाब हम कोई भी एक्सपीरियंस म अगर नहीं किया है, तो मिलते हूं नेक्स वीडियो में, thank you, thanks for watching me.